Hi guys, this is Bharti and welcome back to my channel Dream Maths। और आज हम करने वाले हैं matrices का part-7, जिसके अंदर आज हम पढ़ने वाले हैं singular and non singular matrices के बारे में and transpose of a matrix के बारे में। अगर अभी तक आपने 1 टू 6 पार्ट्स नहीं देखे तो जल्दी से देख लीजिए उसको, क्योंकि अगर आप सीरियल ऑर्डर में पढ़ेंगे matrices को तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। BBA maths से तो बिल्कुल भी नहीं, बहुत ईजी है। अगर, अगर आपने अभी तक पार्ट्स देखे ना 1 टू 6 तो आपको पता चल गया होगा कि ये बहुत ईजी है। चलो फिर करते हैं स्टार्ट आज की क्लास। आज है singular and non singular matrices, बहुत ईजी है। फटाफट से पहले स्लाइड्स देख लें। Singular matrix, non singular, transpose of a matrix, properties of a transpose of a matrix और एक क्वेश्चन एग्जांपल नंबर 4। मैंने बोला था मैं कोफैक्टर्स और माइनर्स करवाऊंगी आपको, बट क्योंकि कोफैक्टर्स, माइनर्स और एडजॉइंट ये एकदम मतलब लिंक्ड है टॉपिक, तो मैं इसके बाद कोफैक्टर्स आपको करवाऊंगी, ठीक है। तो इसलिए फर्स्ट एंड सेकेंड एग्जाम्पल के बाद एग्जाम्पल के बाद मैं फोर्थ एग्जाम्पल करवा रही हूँ, थर्ड नहीं करवा रही, ठीक है। वो आपको नेक्स्ट क्लास में मिल जाएगा। चलो फिर करते हैं स्टार्ट आज की क्लास। और आपने सब्सक्राइब कर लिया चैनल को, नहीं किया तो कर लेना, ठीक है। और वीडियो को लाइक करके जाया करो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, भूला मत करो वीडियो को लाइक करना, ठीक है। चलो देखो, singular matrix क्या होती है, बहुत ईजी है। मैं ये एज्यूम करके चल रही हूँ कि आपको डिटर्मिनेंट निकालने बहुत अच्छे से आ चुके हैं, ठीक है। determinants करवाए थे लास्ट क्लास में, तो डिटर्मिनेंट मैं मान के चल रही हूँ आपको अच्छे से आते हैं। तो singular matrix क्या होती है, वो matrix जिसका डिटर्मिनेंट इक्वल्स टू 0 आए उस matrix को singular matrix कहते हैं। मैं रिपीट कर रही हूँ, ऐसी matrix जिसका अगर मैं डिटर्मिनेंट निकालूं और डिटर्मिनेंट 0 आ जाए, ऐसी matrix को क्या कहते हैं, singular matrix. कैसे देखो, अब matrix is singular if and only if it is its determinant is 0। ऐसी matrix जिसका डिटर्मिनेंट 0 हो, ऐसी matrix को क्या बोला जाता है, singular matrix. ये देखो एग्जाम्पल है, इसका matrix मैंने आपको लास्ट क्लास में, इस matrix का डिटर्मिनेंट मैंने आपको लास्ट क्लास में सॉल्व करके दिया था जो कि 0 आया था। तो ऐसी matrix, ये 3 क्रॉस 3 की matrix, क्योंकि इसका डिटर्मिनेंट 0 आ रहा है तो ये क्या है, ये singular matrix है। क्लियर है चीज? ऐसी matrix जिसका डिटर्मिनेंट इक्वल्स टू 0 वो singular matrix आ रही है। अगर आपको कोई पूछता है कि इस matrix को चेक करो ये singular है कि नहीं, तो आपने उसका डिटर्मिनेंट निकालना है, वो मैंने आपको लास्ट क्लास में एक्सप्लेन ऑलरेडी कर दिया है। जब आप उसका डिटर्मिनेंट निकालोगे, अगर डिटर्मिनेंट 0 आ जाता है तो वो क्या होगी, singular matrix होगी, ठीक है। क्लियर है ये चीज। Next is non singular matrix. अगर तो डिटर्मिनेंट 0 आता है वो singular matrix होती है, लेकिन अगर determinant not equal to 0 आता है तो non singular matrix होती है। नोट से नॉन को ध्यान रखो, determinant equal to 0 singular matrix, determinant not equal to 0 non singular matrices, ठीक है। क्लियर है ये चीज। तो अगर determinant not equal to 0 हो तो वो non singular matrix होती है। जैसे कि ये एग्जाम्पल, अगर आप इस matrix का डिटर्मिनेंट निकाल रहे हो, ये माइनस फाइव आ रहा है, 0 नहीं आ रहा, तो ये एक non singular matrix है। क्या है ये, एक non singular matrix है, क्योंकि इसका डिटर्मिनेंट जो है वो नॉट इक्वल टू 0 आ रहा है। क्लियर है ये चीज़, बहुत सिंपल है ना, इसलिए मैंने सोचा कि आज सिर्फ singular non singular नहीं, आपको transpose भी इसी क्लास में करवा दिया जाए, क्योंकि ये तो बहुत सिंपल है।
जिस matrix का डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो वो singular, और जिसका नॉट इक्वल टू जीरो वो non singular. Not equal to zero से नॉन याद रखो, फिर याद रहेगा ये चीज कि determinant not equal to zero non singular. ये भी आपको आगे इनवर्स निकालने में हेल्प करेगा, तो ये singular और non-singular को याद रखना, ठीक है। चलें आगे, क्लियर हो गया singular non-singular. चलिए next is transpose of a matrix. बहुत ईजी है, बहुत ज्यादा। देखो एक matrix ले लिया ए बी सी डी, ठीक है, इसका transpose लेना है। पहली बात, अगर किसी matrix का transpose लेना है या तो उस पर से डैश लगाते हैं या फिर हम उस पर टी लिखते हैं कि इस matrix का transpose लेना है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक matrix ली ए बी सी डी, तो मैं लिखूंगी ए बी सी डी का transpose टी या फिर ए बी सी डी का transpose, सॉरी यहाँ पे बी था, बी सी डी का डैश। transpose का मतलब क्या होता है, उस matrix के ऊपर टी या डैश लगाया, ठीक है। ये तो साइन हो गया कि transpose लेना है, लेकिन transpose लेते कैसे हैं, जो रोज हैं उनको कॉलम में लिख दो और जो कॉलम है उन्हें रोज में लिख दो। फॉर एग्जाम्पल इसका transpose होगा, ये रो में क्या है ए बी, इसको कॉलम में लिख दो ए बी। सेकेंड रो में क्या है सी डी, इसको रो में है ना, इसको कॉलम में लिख दो सी डी। जब रोज कॉलम में लिख देते हैं या फिर माइंड में रखो कॉलम रोज में लिख देते हैं, हम उसको क्या कहते हैं, transpose of a matrix. और एग्जांपल्स करते हैं, फॉर एग्जांपल वन टू थ्री फोर, ठीक है, ये matrix ए है तो मुझे ए transpose चाहिए, या फिर ऐसे लिखो आप ए transpose या तो ए डैश या ए के ऊपर टी। कैसे लिखेंगे ए transpose कैसे होगा, जो फर्स्ट रो है उसको कॉलम में लिख दो वन थ्री, और सेकेंड रो जो टू फोर है इसको भी कॉलम में लिख दो टू फोर। अगर आप रोज को कॉलम में लिख दोगे that will be a transpose of a matrix. Clear है ये चीज, बहुत इजी है। एक और matrix देखो, transpose होता क्या है, स्वैपिंग करनी है रोज इनटू कॉलम। रोज को कॉलम में चेंज करो या फिर कह दो कॉलम्स करो, एक ही बात है, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना, माइंड में एक ही चीज रखनी है कि आप रो को कॉलम में लिख रहे हो। जैसे कि देखो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ठीक है, ये क्या है आपके पास matrix है, इसका transpose लेना है, ले लेते हैं जी। क्या आएगा इसका transpose, रोज को किसमें लिखना है, कॉलम में, so it will be one three five. जो ये रो थी मैंने उसे कॉलम में लिख दिया वन थ्री फाइव, और अगली रो क्या है टू फोर सिक्स, उसको क्या लिख दिया कॉलम में टू फोर सिक्स। क्लियर हो गई ये बात। रोज कॉलम में चेंज हो जाती हैं और कॉलम रोज में। देखो ये वन टू कॉलम था ना, इसका रो बन गया, लेकिन आप अपने माइंड में एक ही चीज रखो कि रो को कॉलम में कर रहे हैं, ये तो कंफ्यूजन हो जाएगी आपको, ठीक है। बस सिंपल जो रो में लिखा है उसको कॉलम में लिख दो, दैट्स इट।
क्लियर है ये चीज। और एक बहुत अच्छी बात, इसका ऑर्डर क्या है, थ्री है ना, नहीं टू क्रॉस थ्री। अभी तक अगर ऑर्डर में मिस्टेक कर रहे हो तो बहुत गलत बात है, ठीक है। ऑर्डर्स ठीक करो, देखो वन टू, टू रोज और यहाँ पे थ्री कॉलम्स। जल्दबाजी नहीं करनी, मैंने इसलिए पहले थ्री लिखा, पहले रोज देखो, रो और फिर कॉलम, ठीक है। अब इसका ऑर्डर क्या है देखो, one two three, three row three, sorry three cross two, ठीक है। तो थ्री रोज है और टू कॉलम है, मीन्स टू क्रॉस थ्री जो ऑर्डर था वो थ्री क्रॉस टू बन गया। तो यही होता है transpose में, number of row number of column बन जाती है और number of column number of row बन जाती है, मीन्स रिवर्स हो जाता है उसका ऑर्डर। तो टू क्रॉस थ्री का ऑर्डर जो था वो matrix क्या बन गई, थ्री क्रॉस टू। एक और एग्जाम्पल, ए लिया मैंने वन फोर सेवन, इसका ऑर्डर क्या है, इसका ऑर्डर है थ्री क्रॉस वन, क्योंकि थ्री रोज हैं और वन कॉलम है। transpose दूंगी वो क्या आएगा, थ्री क्रॉस वन है ना, तो उसका ऑर्डर आ जाएगा one cross three, one row three column. तो इसका देखो क्या होगा, ये कॉलम किस में चेंज हो गया, रो में। बस ये ध्यान रखना है कि अगर आपको जैसे रो नहीं दिख रही यहाँ पे तो कॉलम ही है, उस कॉलम को किस में कर दो, रो में चेंज कर दो। बस रो को कॉलम में चेंज करना है, कॉलम को रो में, बहुत ईजी है transpose लेना। क्लियर है ये चीज़। सो ये वन फोर सेवन मैंने क्या कहा था, सारी रोज को कॉलम में करो, इसमें तो रो ही थी तो इसका रो फर्स्ट रो को मैंने देखो कॉलम में लिख दिया, सेकंड रो में जो था उसको भी कॉलम में लिख दिया, जो थर्ड रो में था वो भी कॉलम में लिख दिया, ठीक है। और आपको कुछ गेस ऑर्डर से भी हो जाता है कि अगर ये थ्री क्रॉस वन है तो इसमें क्या बनेगा, एक ही रो आएगी और रो में वन फोर सेवन ही आएंगे। क्लियर है ये चीज़। तो transpose निकालने बहुत ईजी है, रो को कॉलम में और कॉलम को रो में। एक लास्ट एग्जाम्पल, तो थोड़ी सी तसल्ली हो जाए कि आपको समझ आ गया, ठीक है। One four seven three four two seven three, ठीक है। इसका ऑर्डर क्या है, इसका ऑर्डर आपके पास टू क्रॉस फोर, करेक्ट, बिल्कुल सही बताया आपने। अब ए transpose, मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ आप सही बता रहे हो। देखो ए transpose में क्या होगा, रो कॉलम में, कॉलम्स रो में। इसका ऑर्डर क्या है, टू क्रॉस फोर, transpose का क्या आएगा, फोर क्रॉस टू, है ना, मतलब फोर रोज मिलने वाली हैं और टू कॉलम्स। चलो ठीक है, फोर रोज मिलेंगी। ये क्या है, रो है, इसको किस में चेंज कर दूं, कॉलम में, वन फोर सेवन सेवन। ये भी क्या है, रो है, इसको किस में चेंज कर दो, कॉलम में, थ्री फोर टू थ्री। आगे ना देखो फोर रोज है और टू कॉलम है, है ना इजी transpose लेना, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना। रो को कॉलम में चेंज करना और कॉलम को रो में। देखो ये वन थ्री इसका क्या था, कॉलम, ये देखो रो में चेंज हो गया, ठीक है ना। आप माइंड में रो रख लो या कॉलम, दूसरी चीज अपने आप हो जाएगी। अगर आप रो को कॉलम में चेंज कर रहे हो ना तो कॉलम रो में ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो this is only a swapping, row को कॉलम में और कॉलम को रो में। चलते हैं आगे, properties of a transpose of matrix, ये transpose वर्क कैसे करता है, इसकी अपने क्या रूल्स हैं वो देखते हैं। चलिए सबसे पहले अगर प्लस पे लग रहा है transpose तो पहले पहले वाली मैट्रिक्स को मिलेगा, प्लस सेकेंड वाली मैट्रिक्स को मिलेगा, ठीक है। अगर ए प्लस बी का transpose है, पहले फर्स्ट वाली मैट्रिक्स को और फिर सेकेंड वाली मैट्रिक्स को। क्लियर है ये चीज? ये तो फर्स्ट प्रॉपर्टी होगी। सेकंड क्या कहती है? कहते हैं अगर प्रोडक्ट पे transpose लग रहा है तो ध्यान देना कि पहले सेकंड वाले पे transpose लगेगा फिर फर्स्ट वाले पे transpose लगेगा, ठीक है। ये ध्यान रखना, इसमें मिस्टेक नहीं करना। ये कभी भी फर्स्ट वाले पे transpose सेकंड वाले पे transpose ये इक्वल नहीं होता, इस पे पहले सेकंड वाले पे transpose लगता है। मींस अगर आप ए बी का transpose ले लो, that will be B transpose into A transpose, ये ध्यान रखना, ठीक है। इसे बोलते हैं socks shoe rule. Socks shoe rule क्या कहते हैं कि पहले हम पहनते तो सॉक्स हैं, बट रिमूव क्या करते हैं, शूज, है ना। तो ऐसे ही जो से transpose आएगा फिर ए पे transpose आएगा, इसे सॉक्स शू रूल भी बोलते हैं। क्लियर है ये चीज? उसके बाद है के ए transpose, मीन्स अगर आपके पास थ्री ए मैट्रिक्स का transpose है, आप ऐसे ले लीजिए या फिर थ्री बाहर रख के सिर्फ ए का transpose ले लीजिए, इसको फर्क नहीं पड़ता। मैट्रिक्स को पहले थ्री से मल्टीप्लाई करना है फिर transpose लेना है, या फिर transpose लेके थ्री से मल्टीप्लाई करो, आंसर में चेंज नहीं आएगा। ये transpose ने अपनी प्रॉपर्टी बताई। फिर उसके बाद ए मैट्रिक्स का अगर दो बार transpose लो, वो मैट्रिक्स वापस आती है। करके देखें क्यों माने हम ये बात। देखो ए क्या है, वन टू थ्री फोर, मैं इसका ए transpose ले रही हूँ, बिल्कुल ले सकते हैं, that will be one three two four. जो इसकी रो थी मैंने उसको कॉलम में लिखा, सेकंड रो को सेकंड कॉलम में लिखा। अगेन transpose लेते हैं, ए transpose का transpose बिल्कुल ले सकते हैं। जो इसका रो था उसको कॉलम में लिख दो वन टू, और जो ये थ्री फोर रो में है उसको भी कॉलम में लिख दो, दैट विल बी दिस. ये वापस से ए आगे देखो वन थ्री टू फोर बिल्कुल सेम। इट मीन्स अगर एक मैट्रिक्स का दो बार transpose लें, स्वैपिंग दो बार करते हैं, वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे ही आ जाता है। तो दो बार स्वैपिंग मीन्स दो बार transpose लेने पे हम उसी मैट्रिक्स पे दोबारा आ जाते हैं। क्लियर है ये चीज? चलें आगे, प्रॉपर्टीज क्लियर है आपको। चलिए नेक्स्ट देखिए एग्जाम्पल नंबर फोर्थ। मैंने आपको बता दिया कि एग्जाम्पल नंबर थर्ड जो है वो कोफैक्टर का है, माइनस का है, वो एडजॉइंट का पार्ट है। तो जब मैं वो कॉन्टिन्यूटी में करवाऊंगी, आपको कोई एग्जांपल नहीं छोड़ने वाले, सारा बहुत अच्छे से करवाऊंगी। बट कंडीशन ये है कि जब आप क्लास में पढ़ रहे हो यहाँ पे वीडियो से, मतलब ये चैनल से, तो आपको साथ साथ क्वेश्चन करने की आपकी प्रैक्टिस हो, ठीक है। चलिए, if A is this, B is this, verify this. आपको वेरीफाई करना है कि ए बी का transpose जो है B transpose A transpose, I mean sock shoe rule ही है। मैंने कहा था हम माने क्यों, तो ये आपको प्रूफ भी करवा रहे हैं कि ये वेरीफाई करो। पहले हम लेफ्ट हैंड साइड निकालेंगे उसका आंसर, फिर राइट हैंड साइड निकालेंगे उसका आंसर, दोनों मैच करेंगे और वेरीफाई हो जाएगा। तो ध्यान से देखना लेफ्ट हैंड साइड में क्या है, ए बी का transpose, मीन्स पहले ए बी निकालो, ए का प्रोडक्ट बी के साथ करो और फिर उसका transpose निकालो। अब मैं ये ज्यूम करके चलूँ कि आपको प्रोडक्ट आता है, देखो अगर आप ये सीरियल ऑर्डर में पार्ट्स नहीं देखोगे तो फिर आपको प्रॉब्लम होगी, क्योंकि आपको यहाँ पे देखो प्रोडक्ट की ज़रूरत पड़ रही है, डिटर्मिनेंट की ज़रूरत पड़ रही है, इसीलिए मैं बहुत सोच समझ के आपको पार्ट्स में करवा रही हूँ कि प्रीवियस पार्ट जो है आपका आगे यूज़ होना है, ठीक है। चलिए पहले ए बी निकाल लेते हैं। ए का ऑर्डर क्या है, टू क्रॉस थ्री, बी का ऑर्डर क्या है, थ्री क्रॉस टू। क्या ये एलिजिबल है मल्टीप्लिकेशन के लिए? बिल्कुल, ये भी थ्री है, ये भी थ्री, ये सेम सेम है, ये मल्टीप्लाई हो सकते हैं और जो आंसर आएगा उसका ऑर्डर क्या होगा, टू क्रॉस टू। ये सारे रूल्स मैं आपको मल्टीप्लिकेशन ऑफ matrices में बता चुकी हूँ, ठीक है। चलो फिर करते हैं, टू क्रॉस टू के मैट्रिक्स का आंसर आना है, तो इसमें देखो कैसे करेंगे, फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से, फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से, ठीक है। मैं यहाँ डायरेक्ट कर रही हूँ मल्टीप्लिकेशन की, मैं बहुत बार करवा चुकी हूँ आपको, तो मैं डायरेक्ट कर रही हूँ, आप आराम से करना। यहाँ आएगा minus three, minus three and minus ten, और नेक्स्ट बनेगा three to the six plus four plus zero. मैंने फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से किया, फिर फर्स्ट रो को ही सेकंड कॉलम से किया। फर्स्ट एलिमेंट को फर्स्ट एलिमेंट से करते हैं, सेकंड को सेकंड से एंड थर्ड को थर्ड से। ऐसे सेकंड रो को फर्स्ट कॉलम से करते हैं, that will be minus four plus zero minus twenty five. आगे देखो फोर टू द एट, ये zero and this is again zero. Clear है ये चीज़? सिंपल मल्टीप्लाई किया और कुछ भी नहीं किया। आगे चलते हैं तो ये क्या बनेगा, minus three minus three and minus ten, that will be minus sixteen, ठीक है। ये minus four minus twenty five that will be minus twenty nine, ये सिक्स और फोर टेन और यहाँ पर एट ही आया। तो ए बी तो आ गया, मुझे क्या चाहिए, ये तो मैंने ए बी निकाला है, मुझे चाहिए क्या, ए बी का transpose. सो ए बी का transpose will be minus sixteen ten minus twenty nine eight. मैंने क्या किया, रो जो थी उसको कॉलम में लिख दिया, दैट्स इट। ये बन गया मेरा ए बी का transpose. पहले ब्रैकेट वाला मैंने प्रोडक्ट ए बी निकाला और फिर उसका transpose किया। क्लियर है ये चीज? चलें आगे, चलिए तो ए बी का transpose यहाँ नोट कर लेते हैं कि जब मैं राइट हैंड साइड लाऊं तो फिर हम मैच कर पाए। That will be minus sixteen minus twenty nine. आप लोग लाइक करते हो भाई वीडियो को, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है ना फिर लाइक करके जाया करो, ठीक है, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, बट अगर आपके लिए वीडियोस हेल्पफुल हैं, आपको लगता है कि हाँ हमारा फ़ायदा हो रहा है, हमारे लिए बेनिफिशियल है, फिर तो लाइक कर सकते हो आप लोग, ठीक है। चलिए minus sixteen minus twenty nine ten eight. चलिए नेक्स्ट देखो, ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड मैंने नोट कर लिया है वहाँ पे। अब हम निकालेंगे right hand side, B transpose A transpose. कहते हैं बी transpose का प्रोडक्ट ए transpose के साथ करो, ठीक है। बी transpose नोट कर लेते हैं, minus one two three minus four minus five zero, ये बी transpose है, जो इसकी रो थे मैंने उसे कॉलम में लिख लिया। और ए transpose नोट कर लेते हैं, वो आएगा three minus one two four zero five, जो इसकी रो थी मैंने उसको कॉलम में कर लिया, ठीक है।
आपको अगर बी transpose ए transpose कह रहे हैं तो आपको पहले बी transpose ही लिखना है, ये मिस्टेक नहीं करनी। मल्टीप्लिकेशन, matrix मल्टीप्लिकेशन में फर्क पड़ता है, आप कौन सी matrix पहले लिख रहे हो, ठीक है। नाउ अब इसके बाद क्या होगा, देखो अब इसको क्या करोगे, मल्टीप्लाई फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से, मैं फिर से जल्दी से कर रही हूँ क्योंकि मैं एक बार बहुत बार अच्छे से करवा चुकी हूँ, ठीक है, फिर भी आप मेरे साथ मैच कर सकते हो। देखो minus one into three that will be minus three, three into minus one that is minus three, और फिर से यहाँ पे minus ten, again minus four plus zero minus twenty five, यहाँ पे three to the six plus four plus zero, two four the eight plus zero plus zero. Clear है ये चीज़? तो यहाँ पर क्या आएगा, आपको विजिबल हो रहा होगा, यहाँ पे देखो क्या लिख रही हूँ, minus three minus three minus ten that will be minus sixteen, six और फोर टेन, माइनस ट्वेंटी नाइन और एट, वहां पे भी यही आया था minus sixteen minus twenty nine ten और एट, सेम आ गया ना, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड सेम आ चुका है। इसका मतलब ये हमने इस matrix पर्टिकुलर के लिए वेरीफाई कर दिया, ठीक है। I hope you like this video. Next video में आपको मिलने वाले हैं माइनर्स एंड कोफैक्टर्स। अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही है मुझे कमेंट सेक्शन में प्लीज जरूर बताइए। Do like, share, comment and subscribe to my channel which is Dream Maths. Thank you so much.